आज का जो हमारा टॉपिक है वो है MEG 02 का Block 2 का UNIT 3। UNIT 3 का क्या टॉपिक है उससे पहले MEG से रिलेटेड सारी जानकारी को एक्सेस करने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट को एक्सेस कीजिए। इवन MEG 02 का जो पेपर है फोर्टीन्थ ऑफ जून को, उससे रिलेटेड भी आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे, जिससे श्योर शॉर्ट आपका परफॉर्मेंस इन्हेंस होगा अपकमिंग एग्जामिनेशन में। इवन कैसे रिसोर्स मटेरियल परचेज करना है, कैसे सॉल्व असाइनमेंट परचेज कर सकते हो, इसकी जानकारी भी आपको सेम प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। प्लेलिस्ट की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स साथ ही मैं कमेंट में भी पिन कर दूंगी। इससे आगे बढ़े तो for quick and regular updates do visit our do join our WhatsApp group IGNOU MEG updates, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। Now coming to the topic, देखो Block 2 का टॉपिक क्या है हमारा, William Shakespeare a Midsummer Night's Dream. इसका जो फर्स्ट टॉपिक है ना, देखो इस पूरे ब्लॉक सॉरी इस पूरे UNIT 3 में ना, Block 2 का जो UNIT 3 है इसमें आपको ओनली 3 टॉपिक्स ही मिलेंगे। और ये 3 टॉपिक्स कैसे डिवाइडेड है, पहला है इंट्रो जो कि मैं आपको कवर कर दूंगी एथियन एरिस्टोक्रेट्स में ही, और दूसरा है हमारा एथेनियन एरिस्टोक्रेट्स, और जो दूसरा टॉपिक है वो है द लवर्स और टाउन एंड कंट्री। तो जो पहला टॉपिक है वो है हमारा द एथेनियन एरिस्टोक्रेट्स। ये जो यूनिट बिगिन होता है, शुरू होता है, कैसे शुरू होता है, बाय क्रिटिसाइजिंग ट्रेडिशनल डिवीजन जो है, जो कि ड्रामा एनालिसिस में होते हैं। प्रपोज करता है एक focus in character, in understanding, जो प्ले को समझता है पूरा का पूरा होल। ये एक्सप्लोर करता है इंटरप्रिटेशन जो कि ओपनिंग सीन का होता है, a mud a Midsummer Night's Dream. Particularly examine करता है थेसिस, हिपोलाइटाज रिलेशनशिप एंड इसका जो इन्फ्लुएंस होता है जो कि अदर कैरेक्टर्स पे पड़ता है। डिफरेंट स्टेज रिप्रेजेंट करते हैं, किसके इसके डायनामिक को डिस्कस करते हैं, हाईलाइट करते हैं कैसे इंटरप्रिटेशन शेप हो रहा है ऑडियंस परसेप्शन को। और ये जो टेक्स्ट है जो कि फिर डिलीवर करता है, कॉन्फ्लिक्ट इंट्रोड्यूस किया जाता है बाय इगियस डिमांड, किसके लिए, फॉर हर्मिया जो कि मैरी करती है डिमिट्रियस से। और जो थेसिस का रिस्पॉन्स होता है जो कि सजेस्ट करता है उसकी लेनेसिस को फॉर शैडोज, जो कि प्ले रेजोल्यूशन सेलिब्रेट करता है लव और लाइफ को। शेक्सपियर का जो ट्रांजिशन है जो कि फॉरेस्ट में होता है, ट्रांजिशन जो फॉरेस्ट के टूवर्ड्स है, जहाँ पे एथेनियन का जो लॉ है वो बहुत ज़्यादा होल्ड्स वह नहीं करता है। फिर शिफ्ट फोकस होता है, shift focus to the lovers और उसके जर्नी पे होता है। इसका जो अगला और लास्ट टॉपिक है वो है कि ये जो फिर हमारा पर्टिकुलरली टॉपिक है ये डिस्कस करता है स्ट्रक्चर और पैटर्न के जो कि मिड समर नाइट्स ड्रीम में प्रेजेंट है। और ये हाईलाइट किस हिसाब से करता है कि जो एडिटर्स है ना, इन्होंने इम्पोज करा है 5 एक्ट डिवीजन को जो कि दिखाए जाते हैं मॉडर्न एडिशंस में।
ये एक्सप्लोर करते हैं सिक्वेंशियल एनालिसिस किसके प्ले को और फिर डिलीवर करते हैं इनटू स्ट्रक्चरल एग्जामिनेशन को। फिर फोकस करते हैं किसमें, बाइनरी अपोजिशंस में, जैसे कि एथेंस होता है जो कि वर्सेस है किसके, फॉरेस्ट के। फिर बाय एम्प्लॉइंग, एम्प्लॉइंग क्या, स्ट्रक्चरलिस्ट मेथड, ये एम्फेसाइज करते हैं contrast between settings, characters and power dynamics. और ये जो एनालिसिस है ना, ये रिवील करती है क्या कि ये सारे जो बाइनरीज हैं ये कंट्रीब्यूट करते हैं ऑर्गेनाइजेशन में और थेमेटिक रिचनेस में किसके, प्ले के, ठीक है। और जो कि शोकेस करता है शेक्सपियर का अडेप्टनेस और क्राफ्ट करता है क्या, कॉम्प्लेक्स ड्रामेटिक मटेरियल। तो इसी पर्टिकुलर दो टॉपिक में ना आपको समझ आएगा कि यूनिट थ्री जो है वो पूरा का पूरा समेटाया हुआ है, ठीक है। So unit three is like very simple, मतलब यूनिट थ्री जो है ना वो पूरे ब्लॉक टू में अगर मैं कहूँ तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल टॉपिक है। इससे आगे बढ़ेंगे तो for further details you can visit our official website W W dot Delhi bytes dot in. आप हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हो, एप्लीकेशन से इवन आप डायरेक्ट परचेज कर सकते हो, चाहे लेक्चर सीरीज हो या फिर सॉल्ड असाइनमेंट हो, सारी डिटेल्स आपको हमारे एप्लीकेशन पे ही मिल जाएगी और डायरेक्ट आप यहीं पे पेमेंट करोगे। अगर आपको पीडीएफ वगैरह चाहिए सॉल्ड असाइनमेंट की तो आप हमें टेक्स्ट करो MEG 500 का कोड हमारे कंसर्न व्हाट्सएप नंबर पे, 500 का पेमेंट करोगे और आपके सब्जेक्ट कोड के हिसाब से आपको हम पीडीएफ शेयर करेंगे। Again, I am mentioning for quick and regular updates, do join our WhatsApp group IGNOU MEG updates. एकदम फ्री में आप ज्वाइन कर सकते हो, not even a single penny is required. और जो व्हाट्सएप की लिंक है उसकी मैंने, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स साथ ही में कमेंट में भी पिन कर दिया है। हमारे सारे सोशल मीडिया के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। Do subscribe Delhi Bytes. Thank you so much.